नमस्ते, आर्ष कैंपस में आपका स्वागत है। आज यजुर्वेद में हम करेंगे चौंतीसवां अध्याय। आइए गायत्री मंत्र के साथ अध्याय आरंभ करें। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम शांति शांति शांति। आइए आरंभ करते हैं। मन जैसा दूर विचरता है, वैसे जागृत अवस्था में ही सोते में भी दूर विचरता है। मन दूरगामी प्रकाशमान प्रकाश का प्रवर्तक व अकेला प्रकाशमान है। हमारा मन कल्याणकारी संकल्पों से युक्त हो। मनीषीगण इसी मन से यज्ञ आदि कार्य संपन्न करते हैं। इसी मन से धीर लोग श्रेष्ठ कार्य में लगते हैं। मन अपूर्व व यजमानों में आदरणीय है। हमारा वह मन कल्याणकारी संकल्पों से युक्त हो जाए, जो सभी प्राणियों में ज्ञान में, चैतन्य धैर्य में वह अमृत स्वरूप है, जिसके बिना कोई कार्य नहीं किया जाता है। हमारा वह मन कल्याणकारी संकल्पों से युक्त हो जाए, जिस अमर मन से सब कुछ जाना जाता है, जिससे भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल को ग्रहण किया जाता है, जिससे सात पुरोहित यज्ञ का विस्तार करते हैं, हमारा वह मन कल्याणकारी संकल्पों से युक्त हो जाए। जैसे रथ के पहिए में अरे होते हैं, वैसे ही जिस मन में ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद के मंत्र प्रतिष्ठित हैं, जिस मन में प्रजाओं के चित्त का ज्ञान ओतप्रोत है, हमारा वह मन कल्याणकारी संकल्पों से युक्त हो जाए। अच्छा सारथी घोड़ों को नियंत्रण में रखता है, निर्धारित स्थान पर ले जाता है, वैसे ही जो मनुष्यों को नियंत्रण में रखता है, उन्हें निर्धारित स्थान पर ले जाता है। जो हृदय में प्रतिष्ठित है, जो अजर है, जो गतिमान है, हमारा वह मन कल्याणकारी संकल्पों से युक्त हो जाए। हम अपने पिता इंद्रदेव की स्तुति करते हैं, वे महान और बलवान हैं। उन्होंने वृत्रासुर को मर्दित कर दिया है। उन्होंने तीनों लोकों में अपनी शक्ति को प्रतिष्ठित किया है। हे अनुमते, आप अपनी इच्छाओं का अनुमोदन वह हमारा कल्याण करने की कृपा कीजिए। आप हमारे यज्ञ व हमारी आयु की बढ़ोतरी कीजिए। आप हमें तारिए। हे अनुमते, आज आप हमारे यज्ञ को देवताओं में मान्यता प्राप्त कराइए। हवि वहन करने वाले अग्नि हमारे प्रति दानशील होने की कृपा करें।
हे सिनी वाली देवी, आप देवताओं की बहन, बहुत केशों वाली व प्रजा का पालन करने वाली हैं। हमने हवि ग्रहण करने के लिए आपको आमंत्रित किया है। आप हवि ग्रहण करने व मन हमें संतान प्राप्त प्रदान करने की कृपा करें। पांच नदियां एक जैसी स्रोत वाली सहित सरस्वती नदी में मिल जाती हैं, वही सरस्वती देश में पांच प्रकार से प्रसिद्ध हुई। हे अग्नि, आप प्रथम पूजनीय हैं। अंगिरा ऋषि ने आपको प्रकट किया है। आप देवों के देव हैं। आप हमारे लिए कल्याणकारी हों। आपके व्रत से मरुदगण कवि और विद्वान हुए हैं। आप हमारे लिए भी मित्र हों। आपके व्रत से मरुदगण ज्ञाता हुए हैं। आपके व्रत से मरुदगण सर्वदृष्टा हुए हैं। आपके व्रत से मरुद मरुदगण उत्तम आयुधों से युक्त हुए हैं। हे अग्नि, आप हमारे हैं। आप हमारी रक्षा करने व हमें धनवान बनाने की कृपा कीजिए। आप हमारे शरीर को पुष्ट बनाने की कृपा कीजिए। आप वंदनीय व रक्षक हैं। आप हमारी संतान की रक्षा करने की कृपा कीजिए। हमारी गायों की व लगातार हमारी रक्षा करने की कृपा कीजिए। हे अग्नि, आप पृथ्वी से उत्पन्न हैं। ज्ञान पूर्ण कर्म से अग्नि का प्रादुर्भाव हुआ है। वे शीघ्र ही अरणि मंथन से प्रज्वलित होते हैं। वे तेजों में वे अद्भुत हैं। वे वायु से और अधिक पुरस्कार पाते हैं। हे अग्नि, आप सर्वत्र हैं। हम पृथ्वी के मध्य नाभि में आपकी स्थापना करते हैं। हम हवि रूप निधि आपको समर्पित करते हैं। आप उसे वहन करने की कृपा कीजिए। इंद्रदेव शक्ति की चाह रखते हैं। वे श्रेष्ठ वाणी वाले हैं। वे विद्वान हैं। हम अंगिरा ऋषि की तरह उनकी स्तुति करते हैं। अच्छी स्तुतियों से हम उनकी स्तुति करते हैं। मनुष्यों के नेतृत्व के लिए प्रख्यात उनकी ऋग्वेदों के मंत्रों से अर्चना करते हैं। हे यजमानों, आप महाशक्तिशाली इंद्रदेव को नमस्कार कीजिए। यजमानों, आप महामहिमाशाली इंद्रदेव की प्रसन्नता के लिए हवि भेंट कीजिए, जिससे हमारे पूर्वजों और पितरों ने अर्चना की। पद जानकर अंगिरस ऋषि की तरह मंत्र गाए और मार्गदर्शन प्राप्त किया। हे इंद्रदेव, आप सोम जैसा सखा भाव चाहते हैं। आप सोम रस निचोड़ते हैं। आप सोम रस धारण करते हैं। सोम मनुष्यों का कठोर व्यवहार सहते हुए भी सोम रस प्रदान करते हैं, अन्न बल को धारते हैं। हे इंद्रदेव, आपके लिए परम दूर स्थान भी दूर नहीं है। आप हरि नामक घोड़े को जोतिए और हरि की तरह आने की कृपा कीजिए। हम आपसे अपनी स्थिरता व बल की कामना करते हैं। प्रातः संध्या सवन में यज्ञ किया जा रहा है। यह पत्थर सोम निचोड़ने के लिए है, यह समिधा अग्नि प्रज्वलित करने के लिए है। हे सोम, आप युद्धों में बहुत अधिक पराक्रम प्रदर्शित करते हैं। आप शत्रुजयी सेना, गोपालक, बल रक्षक व उत्तम वास स्थान करने वाले हैं। आप विजेता यशस्वी हैं। हे सोम, आप हमें आनंदित करते हैं, हम आपका अनुकरण करते हैं। सोम उन यजमानों को दुधारू गायें प्रदान करते हैं जो उन्हें आहुति प्रदान करते हैं। ऐसे यजमानों को वेगवान घोड़े प्रदान करते हैं। वे यजमानों को पुत्र, वीर पुत्र प्रदान करते हैं। सोम घरेलू पुत्र प्रदान करते हैं। वे कर्मशील पुत्र प्रदान करते हैं। वे पितृकर्म में दक्ष व आज्ञा पालक पुत्र प्रदान करते हैं। हे सोम, आप इन सभी औषधियों को उपजाते हैं। आपने जल को उपजाया है, आपने गायों को उपजाया है, आपने अंतरिक्ष का विस्तार किया है, आपने संसार को ज्योतिष्मान बनाया है, आपने अंधकार दूर करने की कृपा की है। हे सोम, आप दिव्य हैं। आप हमें मन से धन प्रदान कीजिए, वह सौभाग्यवान बनाइए। आप हमें युद्ध में जिताइए। आपको दान देने से कोई नहीं रोक सकता। आप अतीव बलशाली व अतीव अभययुक्त हैं। हे सोम, आप हमें दोनों लोकों का सुख प्रदान कीजिए। सविता देव आठों लोकों को व्याख्यायित व पृथ्वी को प्रकाशित करते हैं। वे सातों समुद्रों को व तीनों लोकों को प्रकाशित करते हैं। वे विभिन्न योजनाओं को प्रकाशित करते हैं। वे स्वर्णमयी आँखों वाले और यजमानों के लिए अगाध रत्न दान करने वाले हैं। वे यजमानों को बहुत धन देने वाले हैं। सविता देव सोने के हाथों वाले वे विलक्षण हैं। वे स्वर्ग लोक और पृथ्वी लोक दोनों लोकों के बीच सूर्य को प्रेरित करते हैं। वे रोगों व अंधकार को नष्ट करते हैं। सूर्य अपनी शोभा से दोनों लोकों को आलोकित करते हैं। सूर्य सोने के हाथों वाले हैं। वे प्राणदाता हैं, कल्याणदाता हैं, उत्तम सुखदाता हैं, वह प्रकाशवान हैं। वे दोषहारक राक्षसों व दुष्टों के नाशक हैं। वे हमारे अनुकूल होने की कृपा करें। हे सविता देव, अंतरिक्ष लोक में जो आपके धूल रहित उत्तम पथ हैं, आपकी कृपा से हम उन पथों पर चलें। हम आपके उन पथों पर चलते हुए सौभाग्यशाली हों। हम आपके उन पथों पर सुरक्षा पूर्वक चल सकें। आप उन पथों पर हमारे लिए संदेश कहने की करें। हे दोनों अश्विनी कुमारों, आप यज्ञ स्थान में पधारने व सोमपान की कृपा करें। आप हमें सुख प्रदान करने की कृपा करें। आप अपने रक्षा साधनों से हमारी रक्षा कीजिए व सुख प्रदान कीजिए। हे अश्विनी कुमारों, आप दर्शनीय व शक्तिमान हैं। आप हमारी वाणी को अच्छे कार्य में लगाइए। हे अश्विनी कुमारों, आप हमारी मनीषा को अच्छे कार्य में लगाइए। हे अश्विनी कुमारों, आप आज ही अपने रक्षा साधनों सहित इस यज्ञ में पधारने व उसकी बढ़ोतरी करने की कृपा कीजिए। आप द्वारा प्रदान किए गए धन की रक्षा में मित्रदेव, वरुण देव, अदिति देव, सिंधु देव, पृथ्वी लोक हमारी सहायता करें। आप द्वारा प्रदान किए गए धन की रक्षा में स्वर्ग लोक हमारी सहायता करें। सविता देव सुनहरे रथ पर सवार होकर लोगों को देखते हुए प्रयाण करते हैं। वे पृथ्वी को अंधकार से मुक्त करते हैं। वे मनुष्य व देव आदि सभी को कर्म में व मनुष्य आदि सभी को प्रेरित करते हैं। रात्रि देव पृथ्वी लोक को अंधकार से पूरा करते हैं। वे अंतरिक्ष लोक को अंधकार से पूरा करती है और स्वर्ग को व्याप्त करती है। इस प्रकार रात्रि देवी सबको अंधकार से व्याप्त है। इस प्रकार रात्रि देवी सबको अंधकार से व्याप्त है। उषा देवी अद्भुत हैं। वे हमारी, हमारे लिए धनवती हों। वे अद्भुत धन हमारे लिए धारें। उस धन से हम अपनी संतान का उपयुक्त रीति से भरण पोषण कर सकें। हम प्रातः काल अग्नि, इंद्र देव, मित्र देव, वरुण देव व अश्विनी कुमारों का आवाहन करते हैं। हम प्रातः काल वनस्पति देव, भग देव, पूषण और रुद्र देव का आवाहन करते हैं। हम प्रातः काल में अदिति देव का आवाहन करते हैं। वे विजेता सौभाग्य सौभाग्यवान उग्र व संसार के धारक हैं। यह कहा गया है कि धनवान, गरीबी, रोगी, राजा कोई भी हो, वे अभिष्ट मनोकामना सिद्धि हेतु सूर्य की उपासना करते हैं। हे भगदेव, आप हमारे पथ के प्रणेता हैं। हे भगदेव, आप सत्य रूपी धन के प्रदाता हैं। हे भगदेव, आप उन्नतिदायी बुद्धि के प्रदाता हैं। हे भगदेव, आप हमारे लिए गायें उत्पन्न करें। हे भगदेव, आप हमारे लिए घोड़े उत्पन्न करें। हे भगदेव, आपकी कृपा से हम नेतृत्व करने वाली संतानें, संतान वाले हो जाएं। हम सूर्य की कृपा से सद्बुद्धि वाले व धनवान हो जाएं। हम सब की कृपा से सूर्योदय में धन प्राप्त करें। हम उनकी कृपा से मध्यान्ह और सूर्यास्त में धन संपदा, धन संपन्न हो। हे भगदेव, आप धनवान व भाग्यवान हैं। आपकी कृपा से हम यजमान भी धनवान और भाग्यवान हो जाएं। यजमान भगदेव का आवाहन करते हैं। आप हमारे यहाँ पधार कर हमें यज्ञ और सभी इष्ट कार्यों को सफल बनाने की कृपा कीजिए।
हम उषा काल में यज्ञ व नमन करते हैं, हम उषा काल में पवित्र गतिविधियां संपन्न करते हैं। जैसे अश्ववान रथ गतिशील रहते हैं, वैसे ही भगदेव हमें प्राचीन और श्रेष्ठ धन वाला बनाने की कृपा करें। जैसे अश्वमयी वीरवती व कल्याणी उषा देवी घी व दूध देती है, वैसे ही प्रभात वेला हमारा कल्याण करने की कृपा करें। हमारे लिए घी व दूध दुहें, अज्ञान अंधकार में बाधाएं सब ओर से दूर हों। आप सभी देवगण सदैव हमारा कल्याण करने की कृपा करें। हे पूषादेव, हम श्रोता आपके व्रत में लगे, हम कभी नष्ट न हो। हम यज्ञ में आपकी स्तुति करते हैं तथा आपकी चाह रखते हैं। पूषा देव हमारे पथ प्रदर्शक हैं। मंत्र से कामना किए जाने पर वे राक्षसों का नाश करते हैं और शत्रुनाशक साधन प्रदान करते हैं। वे हमारी बुद्धि को श्रेष्ठ कार्यों में साधने की कृपा करें। विष्णु ने अपने तीन पैरों में ही संपूर्ण विश्व को धारण कर लिया है। वे उस सामर्थ्य से लोगों को धारण किए हुए विराजमान हैं। जो ब्राह्मण जागृत होकर यज्ञ विधान करते हुए जीवन यापन करते हैं, वे ब्राह्मण विष्णु देव के परम धाम को प्राप्त करते हैं। स्वर्ग लोक और पृथ्वी लोक वरुण देव की शक्ति से सुदृढ़ हुए हैं। स्वर्ग लोक और पृथ्वी लोक श्रेष्ठ रूप वाले हैं और वृद्धावस्था रहित हैं। प्रभूत सामर्थ्य को का मूल स्रोत है। पृथ्वी घीमयी लोकों का आश्रय स्थली है। व्यापक व विशेष मधुर रसों के दोहन का सामर्थ्य रखती है। जो हमारे शत्रु हैं वे हार जाएं। हम उन शत्रुओं को इंद्रदेव और अग्नि की क्षमता से बाधित करें। वसुगण हमारे चित्त को उग्र पराक्रमी व अधिपति बनाने की कृपा करें। रुद्रगण और आदित्यगण हमारे चित्त को उग्र व पराक्रमी और अधिपति बनाने की कृपा करें। अश्विनी कुमार नाश रहित हैं। आप दोनों ग्यारह से तिगुणे देवताओं सहित पधारिए। आप दोनों ग्यारह से तिगुने देवताओं सहित मधुर पेय पीजिए। आप हमारी रक्षा कीजिए और हमारी आयु बढ़ाइए। आप हमारे पापों व द्वेषों का विनाश कीजिए। आप हमारे सहायक ही रहिए। हे मरुदगणों, ये स्रोत आपके लिए समर्पित है। ये वाणीमयी स्तुतियाँ आपको आनंदित करने की कृपा करें। ये स्तुतियाँ मानवीय व श्रेष्ठ फलदायी हैं। आप पधारिए, हमें इष्ट सुख विद्या अन्न व आयु प्रदान कीजिए। सात ऋषियों ने स्तुतियों के साथ, छंदों के साथ, प्रमाण के साथ दिव्य सृष्टि का प्रादुर्भाव किया है।
इन ऋषियों ने पूर्व ऋषियों का अनुसरण किया, वह इन धीर ऋषियों ने वैसे ही इष्ट गंतव्य तक पहुंचाया जैसे लगाम घोड़ों को अपने इष्ट गंतव्य तक पहुंचाती है। यह स्वर्णमय धन आयु वर्चस्व धन व पुष्टि वर्धक है। यह स्वर्णमय धन भूमि से उत्पन्न है। यह स्वर्णमय धन वर्चस्वदायी है। यह स्वर्णमय धन तेजमय है। यह स्वर्णमय धन हमें विजय श्री दिलाने की कृपा करे। इस स्वर्णमय धन को राक्षस हिंसित नहीं करते। इस स्वर्णमय धन को पिशाच भी हिंसित नहीं करते। यह स्वर्णमय प्रथम उत्पन्न देवताओं का ओज है, जो दक्ष दक्ष वंशीय ब्राह्मण इसे स्वर्ण धन आभूषण के रूप में धारते हैं, उन्हें भी देवता मनुष्यों में दीर्घायु प्रदान करें। दक्ष वंशीय ने अच्छे मन से जिस सोने के धागे को सैकड़ों सेना वाले राजा को बांधा, उसे ही हम सौ वर्ष की आयु प्राप्त करने के लिए अपने शरीर पर बांधते हैं। हम वृद्ध व चिर, चिरायु हों। अहिर्बुध्न्य अज एक पात, पृथ्वी समुद्र व सभी देवता हमारी स्तुतियां सुनने की कृपा करें। ये सभी देव सच की बढ़ोतरी करने की कृपा करें। हम सभी देव का आवाहन करते हैं, हम सभी देव का स्तुति करते हैं। कवि यजमान के ये सभी देवगण रक्षक हों। हम यह वाणी में व घी में आहुति आदित्य गणों के लिए आकर्षित अर्पित करते हैं। हम बुद्धि बुद्धि के जुहू से आहूत आदित्य गणों के लिए अर्पित करते हैं। आदित्य देव चिर प्रकाशक हैं। मित्र देव, अर्यमा देव, भग देव, वरुण देव, दक्ष देव हमारी विशिष्ट स्तुतियां सुनने की कृपा करें। शरीर में विद्यमान सात प्राण सात ऋषि हैं। ये सातों ऋषि आलस्य रहित होकर शरीर की रक्षा करें। सोते हुए भी ये सातों लोक में जागृत आत्मा को प्राप्त होते हैं। इस स्थिति में भी ये निरंतर प्राणियों की रक्षा में लगे रहते हैं। हे ब्राह्मणस्पति, आप उठिए, हम देवत्व धारण करना वह आपका आगमन चाहते हैं। मरुदगण आप अच्छे दान करता हैं, आप हमारे समीप पधारने की कृपा कीजिए। हे इंद्रदेव, आप भी शीघ्र ही इनके साथ पधारने वह हमारे साथ निवास करने की कृपा कीजिए। निश्चित रूप से ब्रह्मणस्पति विधि विधान के साथ उक्तों को उचारते हैं। इन मंत्रों में इंद्रदेव, वरुण देव, मित्रदेव, अर्यमा देव व अन्य देव वास करते हैं। हे देवगण, आप संसार के नियंत्रक हैं। आप भली भांति हमारी आकांक्षा को जानते हैं। आप भली भांति हमारी प्रार्थना को जानते हैं। आप हमें हमारी संतानों आप हमें और हमारी संतानों को पोषते हैं। आप हमें सभी प्रकार के कल्याण उपलब्ध कराइए। आपकी कृपा से हमारी संतान वीर व महिमा मान हो। आप सब कार्यों के कर्ता, पालक व अन्नपति हैं। तो इसी के साथ आज हमारा यह अध्याय पूर्ण हुआ। अगले अध्याय के साथ हम फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।